Hello everyone, Kay&Kay Kitchen में आपका स्वागत है। आप सब कैसे हैं? मैं बढ़िया हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप भी बढ़िया होंगे। तो आज मैं आपके साथ Crispy गर्मा गर्म गोभी के पकौड़े की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। सर्दियों का सीज़न आ गया है और मार्केट में फ्रेश गोभी भी आ रहे हैं। ऐसे में संडे की छुट्टी हो और शाम के नाश्ते में गोभी का पकौड़ा ना बने, ऐसा हो ही नहीं सकता। गोभी का पकौड़ा बनाने के लिए मैंने ये 500 ग्राम गोभी लिया है। इसको मीडियम साइज़ के पीसेज में कट करके मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। अब मैं इसमें बेसन डालूँगी। बेसन आप गोभी के क्वांटिटी के हिसाब से डालें। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। ज़्यादा बेसन डालने से पकौड़े का स्वाद ख़राब हो जाता है। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच मिर्ची पाउडर, दो कटी हुई हरी मिर्च, एक चम्मच अजवाइन, आधा चम्मच कलौंजी। अब इसमें थोड़ा सा पानी डालकर हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। गोभी में बेसन इतना ही डालना चाहिए जिससे कि एक पतली सी लेयर गोभी के ऊपर आ जाए। ज़्यादा बेसन डालने से पकौड़े का स्वाद ख़राब हो जाता है, उसमें सिर्फ बेसन का ही स्वाद आता है, इसलिए ज़्यादा बेसन नहीं डालना चाहिए। तेल गरम हो गया है। अब हम इसमें पकौड़े डालेंगे। पकौड़े को हमेशा मीडियम टू हाई फ्लेम पर ही सेकना चाहिए, नहीं तो हमारा पकौड़ा Crispy नहीं होगा। जब पकौड़ा एक तरफ से सिक जाए तो उसे पलटकर दूसरी तरफ से भी गोल्डन ब्राउन होने तक सेक ले। इससे पकौड़ा बहुत ही Crispy बनता है। तो देखिए हमारा पकौड़ा बनके तैयार हो चुका है। ये देखने में ही कितना Crispy लग रहा है। तो आप भी इसी तरह से गोभी के पकौड़े को बनाइए और इसे धनिया की चटनी के साथ सर्व कीजिए। बहुत ही टेस्टी बनता है। और मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए। आप भी गर्मा-गर्म गोभी के Crispy पकौड़े का मज़ा लीजिए।